जिस दिन हम नौकरी शुरू करते हैं उसी दिन हमारा retirement का डेट मतलब किस दिन तक हम नौकरी कर सकते हैं वो फिक्स हो जाता है। हालांकि आप अपने फाइनेंशियल विजडम के हिसाब से उस डेट के पहले भी Retire हो सकते हैं। सामान्य तौर पे जब हम नौकरी शुरू करते हैं तो हम retirement की बातें कभी नहीं सोचते। हम सोचते ये नहीं सोचते कि retirement के बाद जब हमारी इनकम कम हो जाएगी, हमारी एक्सपेंडिचर बढ़ जाएगी, तो ये हम लाइफ कैसे मेंटेन कर पाएंगे। सोचते हैं कि अभी क्या है, दो वर्षों के बाद कर लूँगा, चार वर्षों के बाद कर लूँगा, पाँच वर्षों के बाद कर लूँगा कर लूँगा। लेकिन जब the on the verge of retirement, साल दो साल जब बचते हैं तो हमें बेचैनी होनी शुरू होती है। हालांकि आज के बच्चे काफ़ी स्मार्ट हो गए हैं, वो डे वन से retirement की प्लानिंग कर लेते हैं। वो सोचते हैं कि क्या करना है चालीस साल के बाद, पचास साल के बाद, जो भी वो retirement का एज फिक्स करे उसके हिसाब से। हालांकि आज हम चर्चा करेंगे उन लोगों की जो हमारे जैसे लोग हैं, जिन्होंने कभी भी नौकरी शुरू करने के पहले पिछले 20-30 सालों में नहीं सोचा कि retirement के बाद मैं क्या करूंगा, हमारी लाइफ कैसे मेंटेन होगी। अब हमें दो साल ही वक्त बचे हैं हमारे retirement में। अब हमें बेचैनी हो रही है कि इन दो सालों के बाद जब हमें पेंशन मिलेगा और वो पेंशन की रकम हमारे खर्चे के लिए पूरे नहीं होंगे और कुछ पैसे 20-25 लाख हमें टर्मिनल बेनिफिट्स भी मिलेंगे, तो मैं ऐसा क्या करूं कि हमारी लाइफ प्रॉपरली मेंटेन हो जाए। आज हम चर्चा करेंगे इन्हीं बातों पे। जब हमें टर्मिनल बेनिफिट्स मिलेगा, जो भी 20-25 लाख रुपए मिलेंगे, मुझे उसी को इन्वेस्ट करना है सो that कि इतना रेवेन्यू जनरेट करे कि हमें पेंशन अमाउंट में जो मंथली एक्सपेंडिचर के लिए पैसे कम पड़ते हैं वो उससे पूरा हो जाए, 10, 15, 20 साल, 25 साल आगे तक ये प्रॉपरली चलता रहे। तो ये जो लमसम पैसे 20-25 लाख आपको मिले हैं, इसको इन्वेस्ट करने का दो एसेट्स, एक वैसे एसेट्स, एक वैसा एवेन्यूज जहां कोई रिस्क नहीं है और एक ऐसा एवेन्यूज जहां रिस्क है। और जैसा कि आप जानते हैं कि जिस एवेन्यू में रिस्क नहीं है रिटर्न भी कम होंगे और जिस एवेन्यूज में रिस्क अधिक है वहां रिटर्न भी अधिक होंगे। तो ये डिपेंड करता है आपके रिस्क परसेप्शन पे कि आप उस एसेट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उस एवेन्यूज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जहां रिस्क ना हो या एकदम कम हो या नहीं हो, और या हो सकता है कि आप चाहते हैं कुछ रिस्क लेंगे लेकिन रिटर्न वहां अधिक मिलने के चांसेस हैं, तो हमें उसमें जाना चाहिए। तो आज हम दोनों तरह की बातें करेंगे। पहला, वैसा एसेट्स जहां कोई रिस्क नहीं है, ये डिपेंड करता है सबका का रिस्क परसेप्शन हर आदमी का अलग अलग होता है। सो कोई ये नहीं कह सकता ये अच्छा है या बुरा है, सबके परिस्थितियों के हिसाब से ये अच्छे और बुरे साबित होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं वैसे एसेट्स, वैसी जगह जहां कोई रिस्क नहीं है। इसमें हम देखते हैं कि दस ग्यारह तरह के हैं। One year, two year, three year, five year post office के स्कीम है, फाइव ईयर्स ये भी पोस्ट ऑफिस के स्कीम्स हैं। ये सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम ये हम ही लोगों के लिए है, लेकिन इसमें कंडीशंस हैं, यदि आप अदर देन डिफेंस पर्सनल हैं तो साठ साल के बाद इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। M I S monthly इनकम स्कीम जो काफ़ी पॉपुलर है among defence personnels, NSC national saving certificate, PPF public provident fund, KVP Kisan Vikas Patra, MSSC Mahila Samman saving certificate, SSY Sukanya Samriddhi Yojana और बैंक्स। हालांकि बैंक्स जो हैं, बैंक्स में जैसे हमने यहाँ लिखा है नो रिस्क, लेकिन बैंक में टेक्निकली यदि हम एकेडमिकली बोलें तो रिस्क तो है ही है, because 100% banks government of India own नहीं करता है। अदरवाइज ये जितनी scheme from top to this SSY हैं वो सारी schemes owned by the 100% owned by the government of India. इसका मतलब इसमें एक पैसे का भी रिस्क नहीं है। बैंक्स में थोड़े रिस्क हैं टेक्निकली, लेकिन जनाब ये इंडियन banking इंडस्ट्री है, इसको डूबने में भी अगले 30 साल 40 साल लगेंगे। सो यदि आप पब्लिक सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर के कोई अच्छे 4-5 बैंक्स को ढूंढें यदि आप, तो वो भी ऑलमोस्ट नो रिस्क जोन में ही आते हैं। इसी के लिए हमने बैंक्स को भी हमने इसी हेड में नो रिस्क जोन में ही रखा है। अब देखें यदि इसके इंटरेस्ट की बातें करें, इसमें दो चीज़ें इंटरेस्टिंग है जेंटलमैन, आप ये देखें, सोचें और उसके बाद पैसे लगाएं, बिकॉज टर्मिनल बेनिफिट्स जो आपको 20-25 लाख मिलने वाले हैं वो आपके पूरे 30 साल 35 साल की कमाई है, तो इसको ऐसे ना जाने दें। इसको चाहें तो रिटर्न चाहे कम मिले लेकिन रिस्क कम से कम होना चाहिए। और रिटर्न कितना मिलेगा ये मैं बताता हूँ, because there is something in the market जो कि आम लोगों को समझ में नहीं आता है कि क्या है, मैं उसकी भी चर्चा आज करेंगे। हमने लिखा है, सबसे पहले इसमें देखें सबसे अधिक जो रिटर्न है इट इज़ 8.2%, ये है senior citizen small saving senior citizen saving scheme में। और एक और है एसएसवाई सुकन्या समृद्धि योजना जो कि बच्चियों के लिए है। तो चूंकि आपकी उम्र अंठावन साल उनसठ साल के आसपास हो गई, तो हमें उम्मीद नहीं है कि आपकी बच्ची कोई माइनर होगी। यदि माइनर है तो आप इसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, बिकॉज ये उन्हीं बच उन्हीं के लिए है जिनकी बच्चियां माइनर हैं। तो ये दोनों स्कीम्स हैं 8.25%, SSY भी 8.25%। उसके बाद यदि हम देखते हैं सबसे अधिक 7.5% ये 5 ईयर डिपॉजिट पोस्ट ऑफिस का डिपॉजिट में है, केवीपी में है, महिला सम्मान समृद्धि सर्टिफिकेट में भी है। लेकिन ये केवल लेडीज़ के लिए, यदि आप महिला हैं तो आप इसका भी एडवांटेज ले सकते हैं। तो इन और इसके बाद हमने देखा यहाँ लिखा है क्वार्टरली, क्वार्टरली, एनुअल, मंथली, ये फ्रीक्वेंसी है जनाब, इसको ध्यान दें। मैं इसी बात पर अधिक जोर देना चाहता हूँ जो कि आम लोगों को समझ में ये बातें नहीं आती हैं। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे हमने लिखा 1 ईयर डिपॉजिट का रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.9% और यहाँ लिखा है क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी। यदि यहाँ मैं एनुअल लिखता, यदि यहाँ एनुअल होता, इसका मतलब कि एक साल में यदि एक हज़ार रुपये आपने डिपॉजिट किए आपने, तो आपको एक साल के बाद उनहत्तर रुपए मिलेंगे एनुअल के केस में। लेकिन यदि क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी यदि है तो हो सकता है कि ये सत्तर या इकहत्तर रुपए मिले एक हज़ार में। इसका मतलब ये क्वार्टरली कंपाउंड होते हैं, एनुअल में कंपाउंड एनुअली होते हैं, जहां क्वार्टरली लिखा हुआ है क्वार्टरली कंपाउंड होते हैं। और ये जो रेट दिया हुआ है ये फ्रीक्वेंसी के हिसाब से ही दिया हुआ है। फॉर एग्जांपल जैसे हम बैंक की बातें करते हैं, बैंक में भी क्वार्टरली होता है, यदि एट परसेंट लिखा हुआ है और इनकी कंपाउंडिंग क्वार्टरली है, इसका मतलब हमने कैलकुलेट करके देखा इसका एनुअल एनुअल फ्रीक्वेंसी यदि कैलकुलेट करना चाहें तो it comes to 8.2 percent. मैं फिर रिपीट कर दूं, क्वार्टरली कंपाउंड बताएंगे तो वो 8 परसेंट होगा और यदि एनुअल कंपाउंड होगा तो वो 8.2 परसेंट होगा। इसका मतलब 8 परसेंट क्वार्टरली कंपाउंड या या 8 या 8.2 परसेंट एनुअल कंपाउंड दोनों बराबर ही होंगे। इसका मतलब यदि एक हज़ार रुपये आप जमा करें बैंक में एक वर्षों के लिए तो एक साल के बाद आपको एक हज़ार बयासी रुपये के आसपास मिलेंगे, जबकि यहाँ देख रहे हैं कि एट परसेंट के हिसाब से लगता है कि अस्सी रुपये ही मिलने चाहिए। सो ये फ्रिक्वेंसी का इंपैक्ट है, वो आपको देखना जरूरी है, जानना जरूरी है कि बिकॉज बहुत सारे बैंक्स का हमने ऐड देखा हुआ है, लिखते हैं एट परसेंट और स्टार मार्क करके उसमें लिख देते हैं एनुअल कंपाउंडिंग, जबकि पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो है वो एनुअल कंपाउंडिंग कभी नहीं करता, वो हमेशा क्वार्टरली कंपाउंडिंग करता है। इसलिए यदि पब्लिक सेक्टर बैंक्स में लिखा हुआ है 7.5 परसेंट, इसका मतलब it is quarterly compound only, it is not the annual compounding. Annual compounding के लिए वो बड़े बड़े में लिखते हैं कि एनुअली कितना आपको इंटरेस्ट आउट होगा। अब इन सब फंड्स में एक चीजें और भी हैं, जैसे अब ये दो स्कीम्स हैं, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम और MIS monthly income scheme. इन दोनों ही स्कीम में जैसे इसमें लिखा है क्वार्टरली, तो क्वार्टरली इंटरेस्ट आपको मिल जाते हैं, एमआईएस में मंथली इंटरेस्ट आपको मिल जाते हैं। इस, इसका मतलब यदि आपने सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में एक लाख रुपए जमा किए तो आपको पहले क्वार्टर में 2050 रुपए मिल जाएंगे, दूसरे क्वार्टर में भी 2050 रुपए मिल जाएंगे। इस तरह से क्वार्टरली आपको 2050 रुपए मिलते जाएंगे और at the end of the maturity period, मतलब at the end of the tenure means जब ये मैच्योर होगा तो जो एक लाख रुपए आपने जमा किए थे वही एक लाख रुपए आपको वापस मिल जाएंगे। ये ये स्थितियां इन दोनों में हैं। ये सारी बातें कर ली हमने वैसे एवेन्यूज, वैसे एसेट्स में जहां के रिस्क काफ़ी कम है या यूं कहें रिस्क नहीं है। एक और दूसरा एवेन्यूज है जो कि रिस्की एवेन्यूज है और उस रिस्की एवेन्यूज में आमतौर पे जो हम जानते हैं वो है स्टॉक मार्केट और mutual fund. मतलब स्टॉक मार्केट मीन्स हम शेयर को परचेस करें, शेयर में इन्वेस्ट करें, और दूसरा है mutual fund. हम जानते हैं कि स्टॉक मार्केट काफ़ी रिस्की है और यदि हमें जानकारी ना हो तो हो सकता है सारे 20-25 लाख जो है मिलने वाले हैं वो दो चार दिनों में, दस दिनों में वो खत्म हो जाए। तो हम नहीं चाहेंगे कि at the age of 58 और 59 हम स्टॉक्स में बिना कोई जानकारी के इन्वेस्ट करें। तो हम चाहेंगे दूसरा थोड़ा सा कम रिस्क ही है, हालाँकि रिस्क इसमें भी है लेकिन कम रिस्क ही है। स्टॉक के कंपेरिजन mutual fund में काफी कम रिस्क है, बिकॉज इसको हैंडल करता है आपके भी आप में एक फंड मैनेजर जो इस बारे में अच्छी जानकारी रखता है। तो स्टॉक से कम रिस्क mutual fund में। अब mutual fund में भी एसेट वाइज तीन तरह के mutual fund होते हैं, डेट, इक्विटी और hybrid. Debt means monthly instrument, जो फिक्स्ड मैच्योरिटी इंस्ट्रूमेंट है उसमें हम इन्वेस्ट करते हैं। इक्विटी, जैसे यहां हमने कहा स्टॉक में, इक्विटी का मतलब यहां भी स्टॉक में ही होता है, लेकिन फर्क केवल ये है कि हम पहले केस में हम सीधा स्टॉक में करते हैं, हम अपनी जानकारी के हिसाब से इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन यदि इक्विटी mutual fund इन्वेस्ट होता है इक्विटी में तो ये इसके फंड मैनेजर अपनी जानकारी के हिसाब से स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं। और तीसरा है हाइब्रिड। जैसे मैंने बताया mutual fund के इन तीनों एसेट क्लास में सबसे कम रिस्क डेट में, सबसे अधिक रिस्क इक्विटी में और इन दोनों के बीच का रिस्क हाइब्रिड में। इसका मतलब रिस्क है भी थोड़ा कम है इक्विटी से, लेकिन डेट से अधिक है। तो आज हम चर्चा करेंगे इसी हाइब्रिड mutual fund की और देखेंगे कि हमें ये 20-25 लाख जो मिला है, कुछ हमें पेंशन के पैसे भी कम मिलेंगे, वो पेंशन वो मंथली एक्सपेंडिचर के लिए पैसे, तो हमें क्या करना चाहिए। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमने हाइब्रिड mutual fund की बातें किया है। और हाइब्रिड mutual fund में भी, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि हाइब्रिड mutual fund में डेट और इक्विटी के बीच का रिस्क है, तो हाइब्रिड में भी दो तरह के, बेसिकली तीन तरह के हैं, कंजर्वेटिव, एग्रेसिव और बैलेंस फंड। हालांकि हमने दो ही तरह की बातें की हैं और सबसे पहले बात करते हैं कंजर्वेटिव हाइब्रिड की। जैसे कि नाम से लगता है, as it sounds by its name, conservative मतलब कंजर्वेटिव है, बहुत एग्रेसिव नहीं है। इस तरह के हाइब्रिड mutual fund में 10 से 25% इक्विटी में स्टॉक्स में इन्वेस्ट होते हैं, अब बाकी जो है वो डेट इंस्ट्रूमेंट में होता है। लेकिन एग्रेसिव में पैंसठ से पचासी परसेंट इक्विटी में इन्वेस्ट होता है और बाकी सारे डेट्स इंस्ट्रूमेंट में होते हैं। तो निश्चित रूप से एग्रेसिव में इक्विटी का प्रोपोर्शंस काफ़ी अधिक है, इसलिए इसमें कंजर्वेटिव के, के कंपैरिजन में काफ़ी अधिक रिस्क है, लेकिन निश्चित रूप से रिस्क अधिक है तो रिटर्न भी अधिक है। अब हम देखेंगे कि वो 20-25 लाख कहाँ इन्वेस्ट करें सो दैट पैसा भी प्रोटेक्टेड हो हमारे पास और उससे कुछ हमें रिटर्न मिले जो हमें मंथली मिलता रहे और हम अपना मंथली एक्सपेंडिचर को ठीक-ठाक चला सकें। इसके लिए सबसे पहले बात करते हैं हम एग्रेसिव फंड की। और इस पर बात करने के पहले हमने एक लाइव एग्जाम्पल लिया हुआ है। हमने ये माना कि जो बीस, 20 लाख रुपए आपको जो मिले थे पिछले पंद्रह साल में यदि वो 20 लाख रुपए फॉर एग्जांपल एक जनवरी 2008 को जमा किए होते, जमा किए होते और हमने कहा होता, उसको इंस्ट्रक्शन दिया होता कि पंद्रह हज़ार पर मंथ हमें पेंशन में कम मिल रहे हैं तो पंद्रह हज़ार पर मंथ मुझे हर महीने मिलता रहे और वो कब मिलेगा, वो मिलेगा tenth of the every month. यदि ये कंडीशंस हो तो सवाल ये उठता है कि ये 20 लाख रुपए आखिर रखें कहाँ हम? जनाब, इस स्कीम्स को, इस इस योजना को SWP में सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान बोलते हैं। इस केस में एक लमसम अमाउंट कुछ ऐसे सेफ जगह पे हम डालते हैं, उससे पैसे निकालते रहते हैं धीरे धीरे हम जितना नीड होता है, और कुछ वर्षों के बाद देखते हैं कि हमारा पूरे पिछले 10 साल 15 साल का खर्च भी पूरा हो गया उससे, उसके बाद भी कुछ अमाउंट बढ़ गए। माना कि हमने ये 20 लाख रुपए हाइब्रिड एग्रेसिव फंड में हमने इन्वेस्ट किया और हमने पिछले 15 वर्षों के आधार पे दो एग्रेसिव हाइब्रिड फंड का शॉर्टलिस्ट किया है। मैं फिर बता दूं, जो भी फंड्स का नाम आप देखेंगे, मैं किसी म्यूचुअल फंड्स का प्रमोटर नहीं हूं, केवल हम इस, इस दोनों फंड्स को सिलेक्ट करने का एक ही पर्पस है कि पिछले 15 वर्षों में एग्रेसिव हाइब्रिड फंड ने इन दोनों फंड, फंड ने सबसे बेहतर रिटर्न दिया है। तो उसमें से पहला फंड है एच डी एफ सी का हाइब्रिड इक्विटी फंड, दूसरा है निप्पॉन का इक्विटी हाइब्रिड। ये दोनों एग्रेसिव फंड है, मतलब जिसमें रिस्क अधिक है तो रिटर्न भी अधिक है। इसमें देखा हमने एक एक मतलब जो हमने विड्रॉल लिया था वो 10 जनवरी 2008 से लिया था पंद्रह हजार रुपये मैंने, और 12/5 यानी कल तक परसों तक का जो पैसे टोटल विड्रॉल हुए वो हुए उनतीस लाख पचपन हजार। मैं फिर रिपीट कर दूं, एक एक दो हज़ार आठ को हमने 20 लाख रुपए H D F C equity या इन दोनों फंड में डाला, इन दोनों फंड में से किसी में डाला, और हमने इनको आदेश दिया कि 10 तारीख के हर महीने की 10 तारीख को पंद्रह हज़ार रुपये हमारे खाते में मिल जाएं, जिससे कि हम अपना पेंशन और ये पंद्रह हज़ार रुपये मिला के मंथली एक्सपेंडिचर पूरा कर सकें। तो आफ्टर 15 इयर्स यदि इसको देखते हैं क्या पोजीशन है, तो आज के दिन में यदि आपने एक एक आठ को ये स्कीम शुरू की हुई थी तो आज के दिन में टोटल रकम आपने उनतीस लाख पचपन हज़ार रुपये निकाल लिए होते, और उसके बाद जो पैसे आपके पास बचे होते वो पैंतीस लाख चौवालीस हज़ार के आसपास होते। और यदि रिटर्न के फॉर्म के रूप में यदि इसको देखें, it comes to 11.35%। दूसरा फंड है निप्पॉन इक्विटी हाइब्रिड फंड, इसमें भी उनतीस लाख पचपन हज़ार निकले होते, लेकिन कॉर्पस आज के दिन में जो फंड आपके जो पैसे बचे होते, उसके जो यूनिट्स बचे होते उसकी वैल्यू सत्रह लाख बयालीस हज़ार होती, और एक्स I R के फॉर्म में देखें nine point zero five percent होता। अब यदि आपको लगता है कि एग्रेसिव में क्योंकि 60 से 85 परसेंट तक इक्विटी में इन्वेस्टमेंट होते हैं, आपको लगता है रिस्क अधिक है, हमें कंजर्वेटिव में जाना चाहिए। तो अब देखते हैं कंजर्वेटिव बात है। कंजर्वेटिव फंड में भी जैसे मैंने पहले बताया टॉप टू हमने 15 साल के क्राइटेरिया के बेसिस पर निकाला है, और इसमें भी फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली एच डी एफ सी के दोनों फंड आए हैं, H D F C hybrid debt और निप्पॉन का इक्विटी डेट। और इस केस में भी हमने देखा कि उनतीस लाख पचपन हज़ार रुपये विड्रॉल किए थे हमने, और कॉर्पस आज के दिन में जो यूनिट्स बचे होते उसकी वैल्यू सोलह लाख तेईस हज़ार के आसपास होती और निप्पॉन इक्विटी डेट फंड में ये 10.29 लाख के आसपास होती। और यदि एक्स आई आर की बातें करें तो H D F C hybrid debt equity का, हाइब्रिड डेट का 8.86% और निप्पॉन इक्विटी डेट का 7.8% एक्स आई आर आर होता आज के दिन में। और हमने पिछले 15 वर्षों का एग्जाम्पल इसलिए के दिया है कि mutual fund में नॉर्मल कोर्स में हिस्टोरिकल रिटर्न के बेसिस पर हम डिसीजन लेते हैं कि आगे हमें क्या करना चाहिए। लंबे समय के लिए इसलिए लेते हैं कि चूंकि पिछले 15 साल का ये रिटर्न है तो हम उम्मीद करते हैं कि अगले 15 साल, साल में भी रिटर्न इसी के आसपास थोड़ा सा फ्लक्चुएशंस होगा, कुछ अधिक फ्लक्चुएशंस नहीं होगा इसमें, इसी के आसपास होगा। इसलिए हम हमेशा बात करते हैं हिस्टोरिकल रिटर्न। निर्णय लेने की बारी, जैसा कि मैंने पहले चर्चा की थी कि इन्वेस्टमेंट किस एसेट्स में, कितने रिस्की एसेट्स में, कितने सेफ एसेट्स में इन्वेस्टमेंट किसमें करें, ये डिपेंड करता है उस इन्वेस्टर्स के अपने रिस्क परसेप्शन पे, यानी रिस्क टॉलरेंस लेवल पे, या सीधे साफ शब्दों में कह सकते हैं कि वो इन्वेस्टर्स, वो आइडेंटिटी कितना रिस्क टॉलरेट कर सकता है। जैसा कि हमने देखा था, वैसे एसेट्स जिसमें कोई रिस्क नहीं था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 100% ऑनरशिप था, उसमें मैक्सिमम देखा था हमने 8.2%, वो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में और सुकन्या समृद्धि स्कीम में थी, सुकन्या समृद्धि योजना में थी 8.2%। और सीनियर सिटीजन में ये क्वार्टरली पे आउट था। तो friends, quarterly pay out means there is no, no compounding at all, because पैसे उसमें रहेंगे नहीं तो कंपाउंडिंग कैसे होगा। और उसके कंपैरिजन में यहाँ देखा हमने कि थोड़ा सा यदि अधिक रिस्क लेते हैं, एग्रेसिव हाइब्रिड में जाते हैं, हमें 11.35% का एक्स आई आर आर मिला। कहाँ 8.2% और 8.2% भी जो वो था वो केवल लड़कियों के लिए था, आम आदमी उसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकता। जबकि यहाँ एग्रेसिव में जो एच डी एफ सी का, अ, फंड था एग्रेसिव हाइब्रिड, उसका एक्स आई आर आर पिछले 15 वर्षों का 11.35% था, जबकि निप्पॉन, अ, एग्रेसिव हाइब्रिड का इट वाज 9.05%। तो एक पक्ष कि क्या आप H D F C aggressive hybrid या Nippon hybrid, uh, aggressive hybrid में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, यदि लगता है आपको ये भी थोड़ा सा अधिक रिस्की है, then you must go for conservative fund, और उसमें जो सबसे बेहतर रिटर्न दिया है वो है H D F C hybrid debt fund, जिसका कि 8.86% का एक्स आई आर आर है। सो निर्णय आपको लेना है कि क्या आपको ऐसे एवेन्यूज में जाना है जहां की आपको कोई रिस्क नहीं है, लेकिन रिटर्न काफ़ी कम है। या आपको वैसे फंड में जाना है, वैसे mutual fund में जाना है, कंजर्वेटिव या हाइब्रिड में, depending upon your risk perception आप निर्णय ले सकते हैं। लेकिन यहाँ एक चीज और देखें, मैंने जो लाइव एग्जाम्पल दिया है, फॉर एग्जाम्पल कंजर्वेटिव फंड में भी उनतीस लाख पचपन हजार रुपये निकाले, उसके बावजूद आपको यदि H D F C hybrid debt में पंद्रह साल पहले इन्वेस्ट किया होता, पंद्रह हजार रुपये हर महीने निकाला होता, तो फिर भी आप आज के दिन में 16.23 लाख का कॉर्पस आपके पास मौजूद होता। इन बातों को ध्यान में रख अपना निर्णय आप खुद ले सकते हैं। Thank you.